नमस्कार, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको एक nag mata ki kahani सुनाने जा रही हूँ। एक नगर में एक सेठ सेठानी रहते थे। त्योहार का समय था। सेठानी घर की सफाई कर रही थी। सेठानी घर का सामान इधर उधर सही से रख रही थी। जिस कमरे में सेठानी सफाई कर रही थी, उसी कमरे में एक नागिन रहती थी। सेठानी ने नागिन देख नहीं पाई और नागिन के ऊपर भारी बक्सा उठाकर रख दिया। बक्से के वजन के कारण नागिन दबकर मर गई, लेकिन सेठानी पर अनजाने में नाग हत्या का पाप चढ़ गया। समय बीतता है, सेठानी बूढ़ी हो जाती है और एक दिन उसकी मृत्यु हो जाती है। फिर सेठानी एक ब्राह्मण के घर जन्म लेती है। उसका नाम वैशाली रखा जाता है। वैशाली धीरे धीरे बड़ी होती है। जब उसकी उम्र बीस वर्ष हो जाती है तो उसे एक भयानक बीमारी विषवेल हो जाती है। वैशाली के माता-पिता वैशाली को बहुत हकीम वैद्य को दिखाते हैं, लेकिन वैशाली ठीक नहीं होती। समय बीतता है, एक द्विज महात्मा वैशाली के घर आते हैं। वे वैशाली को देखते हैं और कहते हैं, ये इसे तो बिस्वेल हो गई है। तब वैशाली के माता-पिता पूछते हैं, इसे बिस्वेल कैसे हो सकती है? इसका तो सर्प या नाग से दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं रहा। तब वह द्विज महात्मा ध्यान लगाते हैं और वैशाली के पूर्व जन्म के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। फिर वह महात्मा बताते हैं कि यह पूर्व जन्म में एक सेठानी थी। घर की सफाई करते समय एक नागिन की अनजाने में इससे हत्या हो गई, इस कारण इसे बिस्वेल हुई है। तब वैशाली के माता-पिता पूछते हैं कि हमें क्या करना चाहिए। तब सिद्ध महात्मा कहते हैं, तुम्हें नाग mata की पूजा करनी चाहिए। अगर नाग माता प्रसन्न हो गई तो वे इसे नाग हत्या के पाप से मुक्त कर देंगी और इसे ठीक कर सकती हैं। फिर वैशाली उस महात्मा के बताए अनुसार नाग mata की पूजा करती है। mansadevi को नाग mata के रूप में जाना जाता है। उनके दोनों ओर सर्प और नाग उनकी रक्षा को सदैव विराजमान रहते हैं। कई फनों वाले नाग इनका छत्र हैं। वह कमल पर विराजमान है। माँ की गोदी में एक बालक को लिए हुए दिखाया जाता है। यह बालक माँ का पुत्र आस्तिक है। सात नाग सदैव नाग माता mansa devi की रक्षा में तत्पर रहते हैं। mansadevi सभी नागों की माता है। उनकी कृपा प्राप्त होने पर किसी भी व्यक्ति को नागदंश का सामना नहीं करना पड़ता।
नाग माता मनसा देवी की कृपा होने पर नाग दोष दूर हो जाता है। वैशाली नाग माता मनसा देवी की पूजा अर्चना शुरू करती है। वैशाली सच्चे मन से नाग माता मनसा देवी की पूजा करती है। पूजा करते करते बहुत समय बीत गया। वैशाली की सच्ची भक्ति से mansadevi प्रसन्न होती हैं और एक बूढ़ी औरत के रूप में वैशाली के घर आती हैं। वह बहुत गंदे वस्त्र धारण किए थी, इतने गंदे कि कोई भी उनसे घृणा करने लगे। उन्होंने वैशाली के माता-पिता से खाना मांगा तो वैशाली के माता-पिता ने कितनी गंदी है औरत कहकर अपने घर से जाने को कहा, लेकिन वैशाली ने उन्हें रोक लिया और वैशाली ने उन बूढ़ी माँ को पहले नहलाया, फिर उन्हें स्वच्छ वस्त्र पहनाए, फिर पेट भर भोजन कराया। mansadevi वैशाली की सच्ची भक्ति देखकर बहुत प्रसन्न हुई और अपने असली रूप में प्रकट हुई। वैशाली ने mansadevi को प्रणाम किया और उनके पैरों में गिर गई। फिर mansadevi ने वैशाली की बीमारी को ठीक कर दिया। वैशाली अब नाग हत्या के पाप से मुक्त हो चुकी थी। mansadevi ने कहा, मैं तुम्हें वरदान देती हूँ, तुम सदैव सर्पदंश से मुक्त रहोगी, कोई नाग तुम्हें काटेगा नहीं। इतना कहकर mansadevi नाग माता अंतर्ध्यान हो जाती हैं। वैशाली की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। अब तो वह बहुत खुश थी। ये वैशाली की सच्ची भक्ति का ही नतीजा था कि नाग माता उसकी भक्ति से प्रसन्न हुई और उसे दर्शन दिए। तो हे नाग माता, आपसे प्रार्थना है कि जैसे आपने वैशाली पर कृपा की, वैसे ही अपने हर भक्त पर कृपा कीजिए। जय मां mansadevi. बोलिए mansadevi की जय। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। धन्यवाद।